Hello friends and my student, biochemistry BP203T के इस वीडियो में हम लोग यूनिट वन में अपने एक और बायोमोलिक्यूल Nucleic एसिड्स के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग Nucleic acid के इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे, इसकी Definition के बारे में बात करेंगे और जो हमारे Nucleotides होते हैं उसके यहाँ पे केमिकल कंपोजिशन के बारे में बात करेंगे, उसके क्या हमारे फंक्शंस होते हैं उसके बारे में बात करेंगे और उसके जो केमिकल स्ट्रक्चर्स हमारे होते हैं उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महमताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारे Nucleic acid हैं अगर हम लोग उनके बारे में बात करते हैं तो इसके पहले के वीडियोस में हम लोगों ने जो हमारे और बायोमोलिक्यूल्स हैं कार्बोहाइड्रेट के बारे में बात कर लिया है, लिपिड्स के बारे में बात कर लिया है और हमारे Proteins के बारे में हम लोगों ने डिटेल में बात कर लिया है। इस वीडियो में हम लोग अपने एक और और अंतिम जो हमारा बायोमोलिक्यूल है Nucleic acid उसके बारे में यहाँ पे बात करेंगे। तो अगर हम लोग जो हमारे Nucleic acid है उनके बारे में बात करते हैं तो जो हमारे Nucleic एसिड्स होते हैं ये हमें दो प्रकार के देखने को प्राप्त होते हैं। पहला है हमारा डीऑक्सीराइबो Nucleic acid जिसको हम लोग सिंपली DNA के नाम से इंडिकेट करते हैं, और जो हमारा दूसरा है that is called the ribo nucleic acid, इसको हम लोग सिंपली RNA के नाम से यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। और जो हमारे Nucleic एसिड्स होते हैं ये हमारी जो होती है जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है उसके लिए एक तरह से उससे कह सकते हो वो रिपोजिटरीज या ट्रांसमीटर्स की तरह सिंपली यहाँ पे सर्व करने का काम करते हैं। तो हम लोग आसान तरीके से यहाँ पे कह सकते हैं कि जो हमारे Nucleic acid हैं वो दो प्रकार के हैं, DNA और RNA. और जो हमारे Nucleic एसिड्स होते हैं वो हमारी जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है उसको वहाँ पे हमारे लिए स्टोर करने का भी काम करते हैं और एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में उसका जो ट्रांसमिशन होता है उसके लिए भी ये यहाँ पे सिंपली रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो हम लोग आसान तरीके से यहाँ पे कह सकते हैं कि अगर कोई भी हमारी जेनेटिक इंफॉर्मेशन है उसको हमारे लिए यहाँ पे रिस्टोर करने के लिए भी Nucleic acid रिस्पॉन्सिबल होते हैं और एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में हमारी जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है उसको वहाँ पे ट्रांसफ़र एक तरह से करने के लिए हमारे ह्यूमंस में, एनिमल्स में और प्लांट में उसको एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसफ़र करने के लिए भी Nucleic acid यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारे होते हैं Nucleic acid, हमारा DNA, हमारा RNA है, उसके अगर हम लोग हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं तो हमारे एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था जॉन, ये थे हमारे वो फ्रेडरिच मिस्चर थे। उन्होंने 1869 में पहली बार DNA को यहाँ पे डिस्कवर करने का सिंपली काम किया था। उसके बाद में जो हमारे DNA होते हैं उसके अंदर हमारी जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है वो होती है, उसका जो हमारा वो डिमॉन्स्ट्रेशन है उसको यहाँ पे एक तरह से कह सकते हैं पहली बार 1944 में हमारे जो साइंटिस्ट थे, जो हमारे पहले थे उनका नाम था एवरी, दूसरे थे मैक्लियड और हमारे तीसरे थे मैकेरी। इन्होंने हमारे जो DNA है उसके अंदर हमारी जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है, इसका जो डिमॉन्स्ट्रेशन है पहली बार 1944 में इन्होंने यहाँ पे किया था। तो अगर हम लोग जो हमारे DNA होते हैं जब वो ऑर्गेनाइज्ड होते हैं तो वो हमारे सिंपली जीन्स को यहाँ पे फॉर्म करते हैं और जो हमारी जीन्स होती हैं ये हमारा जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है उसकी सिंपली फंडामेंटल जो यूनिट है वो हमारी यहाँ पे जीन्स सिंपली कहलाती है। और अगर हम लोग जो हमारे जीन्स हैं उनके फंक्शंस के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा प्रोटीन की सिंथेसिस होती है वो यहाँ पे RNA के साथ में उसको वहाँ पे कंट्रोल करने के लिए हमारे जीन्स सिंपली यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि DNA जब ऑर्गेनाइज्ड होते हैं तो वो हमारे जो जीन्स हैं उसको यहाँ पे फॉर्म करते हैं। जीन्स क्या होती हैं, ये हमारी जो होती है जेनेटिक इंफॉर्मेशन, उसके हमारे फंडामेंटल जो यूनिट है वो सिंपली यहाँ पे जीन्स कहलाता है। और जो हमारा प्रोटीन का सिंथेसिस है उसको RNA के साथ में कंट्रोल करने के लिए जीन्स यहाँ पे सिंपली रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो जो हमारे यहाँ पे वो DNA होता है और जो हमारा RNA होता है, ये साथ में यहाँ पे प्रोटीन की जो हमारी सिंथेसिस है उसको यहाँ पे करने का सिंपली काम करता है। तो ये जो हमारे हैं, हम कह सकते हैं वो तीन हमारे जो होते हैं हमारे हैं बायोमोलिक्यूल्स, DNA, RNA और हमारे जो प्रोटीन है, इनका जो अगर इंटर वो रिलेशनशिप के बारे में बात करते हैं तो इसको एक तरह से हम इस प्लेस वो कॉन्स्टिट्यूट करते हैं इन the central वो डॉगमा ऑफ the जो हमारा होता है मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, उसमें हम लोग इसको यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूट करने का काम करते हैं। या सिंपली कह सकते हैं कि जो हमारा होता है सेंट्रल वो डॉगमा ऑफ the life, उसमें हम लोग सिंपली इसको कॉन्ट्रीब्यूट करने का कॉन्स्टिट्यूट करने का काम करते हैं। तो जो हमारा वो डगमा होता है ये क्या होता है कि ये हमारा अगर हमारी कोई भी साइंस है उसके जो हमारे प्रिंसिपल्स होते हैं उसको इंक्लूड जो जो उनका हमारा वो लिटरेचर होता है सिंपली उसको हम लोग कहते हैं वो डॉगमा कहते हैं। तो जो हमारा होता है मॉलिक्यूलर बायोलॉजी उसका जो हमारा वो सेंट्रल एक तरह वो डॉगमा है, उसमें हमारे जो DNA है, RNA है और हमारे प्रोटीन है वो उसके अंदर होते हैं। या हम कह सकते हैं जो हमारा होता है कह सकते हैं सेंट्रल हमारा वो डॉगमा लाइफ का है, उसके भी हमारे ये जो तीन बायोमोलिक्यूल्स हैं DNA, RNA और प्रोटीन, ये काफ़ी यहाँ पे इंपॉर्टेंट होते हैं। अब हम लोग जो हमारे यहाँ पे Nucleic acid है उनकी Definition के बारे में सिंपली बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग आसान तरीके से कहते हैं तो जो हमारे Nucleic एसिड्स होते हैं ये हमारे Nucleotides जो होते हैं उनके सिंपली पॉलीमर्स यहाँ पे होते हैं, या हम लोग सिंपली कह सकते हैं ये हमारे पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स यहाँ पे होते हैं। और इसमें हमें जो हमारा होता है फॉस्फेट ब्रिज होता है वो अपना जो हमारा होता वो है हमारा वो शुगर का यूनिट है, उसमें जो हमारा होता है वो थर्ड कार्बन और हमारे फिफ्थ जो कार्बन है वहाँ पे हमें एक प्रकार का फॉस्फेट ब्रिज अपने जो हमारे होते हैं Nucleic acid उसमें सिंपली देखने को प्राप्त होता है। तो इसके आगे हम लोग जो हमारे होते हैं Nucleotides उनके बारे में भी इसी वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। और अगले जो हमारा वीडियो है उसमें हम लोग DNA का स्ट्रक्चर, RNA का स्ट्रक्चर, उन सब में जब बात करेंगे तो वो उस प्लेस पे हम ये वहाँ पे देखेंगे कि जो हमारा फॉस्फेट ब्रिज होता है वो किस तरह से हमारे तीसरे और जो पांचवा हमारा होता है कार्बन उसके ऊपर हमें यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है। तो अब हम लोग यहाँ पे Nucleotides के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसके पहले भी वीडियोस में हम लोगों ने जब Nucleic acid के इंट्रोडक्शन के बारे में बात किया था तो न्यूक्लियोटाइड के बारे में हम लोगों ने शॉर्ट में बात किया था। जो हमारे Nucleotides होते हैं वो क्या होते हैं, ये यहाँ पे जो हमारा नाइट्रोजनस बेस है उसके कंपोज्ड होते हैं, हमारा पेंटोज जो शुगर होता है उसके यहाँ पे कंपोज्ड होते हैं, और फॉस्फेट के सिंपली हमारे न्यूक्लियोटाइड यहाँ पे कंपोज्ड होते हैं। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारा न्यूक्लियोटाइड है उसमें हमें वहाँ पे एक नाइट्रोजनस बेस देखने को प्राप्त होता है, एक वहाँ पे हमें पेंटोज जो शुगर है वो देखने को प्राप्त होता है और एक हमें जो फॉस्फेट है वो हमें अपने स्ट्रक्चर में न्यूक्लियोटाइड के एक स्ट्रक्चर में हमें देखने को प्राप्त होता है। और ये जब हमारे न्यूक्लियोटाइड आपस में कंबाइंड होते हैं तो ये सिंपली हमारे DNA और RNA को यहाँ पे प्रिपेयर करने का काम करते हैं। तो आज हम लोग इस वीडियो में जो हमारे Nucleotides हैं उनके बारे में बात कर लेंगे और अगले वीडियोस में हम लोग DNA और RNA के स्ट्रक्चर के बारे में भी डिटेल में बात करेंगे। तो अगर हम लोग जो हमारे Nucleotides होते हैं उनके फंक्शंस के बारे में बात करते हैं तो जो भी हमारे सेल्स हैं उसका जो हमारा बिल्डिंग ब्लॉक होते हैं वो हमारे न्यूक्लियो जो टाइड है ये होते हैं। उसके बाद में जो भी हमारा होता है वो Nucleic acid होता है, उसका जो हमारा स्ट्रक्चर होता है, उसकी जो हमारी होती है मोनोमेरिक यूनिट वो हमारे सिंपली जो न्यूक्लियोटाइड है वो यहाँ पे एक तरह से होते हैं। जो भी हमारा स्ट्रक्चरल वो एक तरह से कंपोनेंट होता है हमारे, हम कह सकते हैं कुछ जो हमारे एंजाइम्स हैं वो जैसे कि एग्जाम्पल ले तो जो हमारा होता है यहाँ पर बी कॉम्प्लेक्स जो हमारा विटामिन होता है उसका जो हमारे होते हैं न्यूक्लियोटाइड वो स्ट्रक्चरल वहाँ पे कंपोनेंट भी उस प्लेस पे होते हैं। जो भी हमारी होती है एक तरह से वो सेल होती है उसकी जो हमारी होती है एनर्जी रिएक्शन उसमें भी हमारे न्यूक्लियोटाइड सिंपली वहाँ पे जो इन्वॉल्व होते हैं। और जो भी हमारा हम कह सकते हैं कि होती है मेटाबॉलिक रिएक्शन होती है उसको उसका भी कंट्रोल जो है वो हमारे सिंपली न्यूक्लियोटाइड यहाँ पे करते हैं। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारे न्यूक्लियोटाइड हैं वो हमारी जो सेल है उसका जो बिल्डिंग ब्लॉक है उसमें भी हमें हम अपने न्यूक्लियोटाइड देखने को प्राप्त होते हैं। जो हमारे Nucleic acid का स्ट्रक्चर है उसमें जो हमारी मोनोमेरिक यूनिट है वो हमारे न्यूक्लियो जो टाइड है वो यहाँ पे होते हैं। जो भी हमारे हम कह सकते हैं कुछ हमारे जो एंजाइम्स हैं लाइक जो हमारा वो बी कॉम्प्लेक्स हमारा होता है एक तरह से कह सकते हैं विटामिन होता है, उसके स्ट्रक्चरल जो कंपोनेंट है उसमें भी हमें Nucleic acid देखने को प्राप्त होते हैं। हमारी बॉडी की जो हमारी सेल की जो होती है एनर्जी की रिएक्शन उसमें भी हमारे जो न्यूक्लियोटाइड हैं वो वहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं और जो हमारी होती है मेटाबॉलिक रिएक्शन उसको भी कंट्रोल करने का काम Nucleic acid सिंपली यहाँ पे करते हैं। तो अब हम लोग यहाँ पे जो हमारे Nucleotides होते हैं उनके स्ट्रक्चर के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारे Nucleotides होते हैं उनके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे दो शब्द आएंगे। पहला है हमारा that is called the nucleotide, दूसरा है हमारा that is called the nucleoside. तो इनके बारे में हम लोग एक एक करके डिटेल में बात करेंगे। तो यहाँ पे जब भी हमारे जो शब्द आएंगे तो उनमें आप लोग यहाँ पे कंफ्यूज ना होइएगा। जो हमारा होता है यहाँ पे कह सकते हैं न्यूक्लियोटाइड है वो यहाँ पे जो हमारा होता है कह सकते हैं वो न्यूक्लियर बेस होता है या जो हमारा नाइट्रोजनस बेस होता है वो हमें अपने न्यूक्लियोटाइड में देखने को प्राप्त होता है। जो हमारी होती है कह सकते हैं वो पेंटोज हमारा वो शुगर होता है या जो हमारा सिंपली वो शुगर होता है वो हमें अपने न्यूक्लियोटाइड के स्ट्रक्चर में देखने को प्राप्त होता है। और जो हमारा फॉस्फेट होता है वो भी हमें अपने स्ट्रक्चर में न्यूक्लियोटाइड के स्ट्रक्चर में देखने को प्राप्त होता है। बट अगर हम लोग जो हमारे Nucleosides होते हैं उनके बारे में बात करते हैं तो उसके अंदर जो हमारा होता है वो न्यूक्लियर हमारा बेस है वो देखने को प्राप्त होता है और जो हमारा वो शुगर है वो हमें अगर हमें एक तरह से खाली ये दोनों देखने को प्राप्त हो रहे हैं तो उस कंडीशन में वो हमारा होगा यहाँ पे वो न्यूक्लियो हमारा साइड होगा। और अगर जो हमारा होता है एक तरह से वो न्यूक्लियोसाइड है उसमें अगर जो हमारा फास्फेट है वो भी आके अटैच हो जाता है तो वो सिंपली हमारा न्यूक्लियोटाइड यहाँ पे फॉर्म करता है। तो हम लोग आसान वो तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारा न्यूक्लियोटाइड होता है उसमें जो हमारा वो न्यूक्लियो यहाँ पे एक तरह वो साइड है वो प्लस जो हमारा फॉस्फेट है अगर वो यहाँ पे कंबाइंड हो जाते हैं तो सिंपली ये यहाँ पे हमारे न्यूक्लियोटाइड को क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा। जो हमारे होते हैं वो एक तरह से वो न्यूक्लियोसाइड है वो क्या है, ये है हमारे जो हमारे न्यूक्लियो बेस है, और जो हमारा वो शुगर है वो यहाँ पे होते हैं। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इतने के बारे में बात करते हैं तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा सिंपली हमारा हो जाएगा यहाँ पे वो न्यूक्लियोसाइड हो जाएगा। तो जो हमारा न्यूक्लियोसाइड है उसके साथ में जब हमारा फॉस्फेट यहाँ पे अटैच हो जाता है तो सिंपली वो यहाँ पे हमारे न्यूक्लियोटाइड को क्रिएट करता है। तो इसमें अब हम लोग जो हमारे अलग अलग हम जो हमारे होते हैं नाइट्रोजनस बेसेस हैं उनके बारे में बात कर लेंगे। इसमें जो हमारे पेंटोज जो यहाँ पे वो शुगर्स हैं उनके बारे में बात करेंगे, और यहाँ पे हम लोग जो हमारा फॉस्फेट का हमारा लिंकेज होता है उसके बारे में भी हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। तो इस वीडियो में सबसे पहले हम लोग जो हमारे नाइट्रोजनस बेसेस होते हैं उनके बारे में यहाँ पे सिंपली बात कर लेते हैं। तो जो हमारे होते हैं यहाँ पे नाइट्रोजनस जो हमारे यहाँ पे बेस है उसमें हमें यहाँ पे जो होता है कह सकते हैं कि हमारा होता है Purine और हमारा जो Pyrimidine है वो यहाँ पे हमारे सिंपली नाइट्रोजनस बेस यहाँ पे होते हैं। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे यहाँ पे बात करते हैं तो जो भी हमारा होते हैं वो नाइट्रोजनस हमारे यहाँ पे वो बेस होते हैं, हमारे जो न्यूक्लियोटाइड है उनके अंदर वो हमारे यहाँ पे एक तरह के एरोमेटिक हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड सिंपली यहाँ पे होते हैं। तो एरोमेटिक हेट्रोसाइक्लिक जो हमारे कंपाउंड है वो हमारे सिंपली जो नाइट्रोजनस हमारे बेस है न्यूक्लियोटाइड में वो हमें यहाँ पे देखने को प्राप्त होते हैं। तो ये जो हमारे स्ट्रक्चर है वो दोनों, ये हमारा जो एक तरह से स्ट्रक्चर जो हमारा है ये ये वाला स्ट्रक्चर हमारा है यहाँ पे जो Purine है उसका, और ये वाला स्ट्रक्चर हमारा सिंपली पायरिडीन का यहाँ पे है। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे एक तरह से यहाँ पे हम लोग बात करते हैं तो ये हमारा हम कह सकते हैं कि यहाँ पे वो सिक्स्थ जो हमारी मेंबर यहाँ पे वो रिंग है वो देखने को प्राप्त होती है। और इसमें हमारा जो होगा एक तरह से फर्स्ट हमारा जो पोजीशन है उस पर हमें एक यहाँ पे नाइट्रोजन देखने को मिलता है, और जो हमारा थर्ड जो हमारा पोजीशन है उस पर हमें एक यहाँ पे नाइट्रोजन देखने को मिलता है, और इसके साथ में एक हमारी फाइव मेंबर रिंग यहाँ पे और अटैच होती है। इसमें जो हमारा होता है एक तरह से वो सातवां नंबर, वहाँ पे हमें एक हमारा नाइट्रोजन देखने को प्राप्त होता है, और जो हमारा वो नवा नंबर है उस पर हमें यहाँ पे एक नाइट्रोजन यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है। और अगर हम लोग जो हमारा Pyrimidine है उसके बारे में बात करते हैं तो इसमें जो हम इस प्लेस पे कह सकते हैं कि इसमें इस प्लेस पे क्या होता है कि जो ये, ये हमारा होता है वो सिक्स यहाँ पे मेंबर रिंग होती है और इसमें हमारा जो होता है थर्ड नंबर उस पर हमें एक नाइट्रोजन देखने को मिलता है और यहाँ पे हमें फर्स्ट नंबर पे एक नाइट्रोजन यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है। तो इसमें जो हमारा होता है वो नंबरिंग, उस पर भी आप लोग एक तरह से वो ध्यान दीजिएगा। तो इसमें जो हमारा यहाँ पे सिंपली होता है, कह सकते हैं कि Purine है, इसमें जो हमारा वो नंबरिंग है वो हमारा यहाँ पे वो सिंपली एंटी क्लॉकवाइज हम इस प्लेस पे करते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, उसके बाद में सेवन एट जो हमारा वो नाइन है वो हम लोग इस तरह से करते हैं। और इसमें जो हमारा होता है ये हमारा होता है क्लॉकवाइज, तो इसमें हमारा one two three four five six हमारे इस तरह से हम लोग यहाँ पे नंबरिंग करने का काम करते हैं। तो ये जो हमारा वो नंबरिंग है, आगे इसको हम लोग जब हम लोग कंप्लीट स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे DNA के RNA के, तो उस कंडीशन में ये नंबरिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट वहाँ पे हो जाएगी, वहाँ पे प्रॉपर नॉमेनक्लेचर को देने के लिए। अब हम लोग यहाँ पे जो हमारे Nucleic एसिड्स होते हैं उनके जो हमारे होते हैं मेजर बेसिस उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो जो हमारा DNA होता है और जो हमारा RNA होता है, इसमें जो हमें हम कह सकते हैं कि जो हमें यहाँ पे जो Purine है वो जो देखने को प्राप्त होते हैं, तो इसमें क्या होता है कि इस प्लेस पे अगर जो हमारा वो नंबरिंग यहाँ पे वो सिस्टम है उसमें अगर जो हमारा वो छठा नंबर है उसके ऊपर यहाँ पे एक तरह का हमारा अमीन ग्रुप अगर यहाँ पे अटैच हो जाता है, हमारा इस प्लेस पे जो होता है कह सकते हैं Purine उसके स्ट्रक्चर में अगर जो हमारा सिक्स्थ यहाँ पे एक तरह से कार्बन है उसके ऊपर यहाँ पे एक अमीन ग्रुप अगर यहाँ पे अटैच हो जाता है तो इसको हम लोग सिंपली कहते हैं वो सिक्स अमीनो जो हमारा होता है Purine उसके नाम से इंडिकेट करते हैं, या इसको हम लोग यहाँ पे एडेनिन के नाम से इंडिकेट करते हैं जिसको हम लोग यहाँ पे ए से इंडिकेट करते हैं। उसके बाद में जो हमारा होता है यहाँ पे कह सकते हैं Purine है उसका एक जो हमारा और यहाँ पे एक तरह से कह सकते हैं कि फॉर्म है। इसमें क्या होता है कि जो हमारा यहाँ पे वो दूसरा नंबर का इस, इस प्लेस पे कार्बन होता है उस पर हमें इस प्लेस पे एक तरह का अमीन ग्रुप एक तरह से देखने को प्राप्त होता है, और यहाँ पे जो हमारा वो छठे नंबर का हमारा कार्बन होता है उसके ऊपर हमें एक ऑक्सी ग्रुप यहाँ पे सिंपली देखने को प्राप्त होता है, वो डबल बॉन्ड ओ ग्रुप यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है। तो ये क्या फॉर्म करता है, ये ये फॉर्म करता है वो टू अमीनो सिक्स ऑक्सी यहाँ Purine को सिंपली ये फॉर्म करता है, और इसको हम लोग सिंपली यहाँ पे जो हमारा होता है Guanine जिसको हम लोग जी से इंडिकेट करते हैं उसके नाम से हम लोग सिंपली यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। उसके बाद में अब हम लोग ये तो अभी हमारे हम कह सकते हैं वो डेरिवेटिव थे जो हमारे होते हैं Purine उसके। उसके बाद में अब हम लोग जो हमारा होता है Pyrimidine उसके जो हमारे अलग अलग यहाँ पे स्ट्रक्चर हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो इस प्लेस पे जो हमारा होता है वो Cytosine होता है, ये हमें इसको हम लोग यहाँ पे कैपिटल जो सी है उससे यहाँ पे इंडिकेट करते हैं, और ये हमें अपने DNA और RNA दोनों में देखने को प्राप्त होता है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे एक तरह से बात करते हैं तो ये जो हमारा वो दूसरा वो नंबर का वो कार्बन होता है, हम लोग इसमें जब वो नंबरिंग करते हैं तो ये हमारा वन टू थ्री फोर फाइव और हमारा सिक्स होता है। तो ये जो हमारा वो दूसरे नंबर पे एक हमें यहाँ पे ऑक्सी जो ग्रुप है वो देखने को प्राप्त होता है। और जो हमारा फोर्थ यहाँ पे नंबर है उस पे हमें जो हमारा अमीनो ग्रुप है NH2 group है वो अपने स्ट्रक्चर में देखने को प्राप्त होता है, इसलिए हमारा कहलाता है two oxy four amino pyrimidine simply यहाँ पे एक तरह से कहलाता है। और इसको हम लोग यहाँ पे Cytosine के नाम से इंडिकेट करते हैं और कैपिटल सी से हम लोग इसको अपने जो हमारे स्ट्रक्चर होते हैं DNA और जो हमारे RNA के, उसमें वहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में वहाँ पे लिखने के लिए हम लोग सी को यहाँ पे Cytosine को सी के नाम से यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। और ये अगेन हमारा आ, हम कह सकते हैं DNA और RNA में हमें दोनों में देखने को प्राप्त होता है। तो जो हमारा यहाँ पे होता है एडेनिन होता है और जो हमारा होता है वो Guanine होता है, ये भी हमें अपने DNA और RNA में दोनों में देखने को मिलता है। जो हमारा यहाँ पे वो Cytosine है ये भी हमें अपने RNA और जो DNA है दोनों के स्ट्रक्चर में यहाँ पे वो देखने को एक तरह से हम कह सकते हैं वो प्राप्त होता है। बट इसमें जो हमारा होता है तो इस प्लेस पे हम लोग एक तरह से कह सकते हैं कि जो हमारा वो Nucleic acid है उसमें जो हमारा वो सेकंड यहाँ पे वो Pyrimidine हमारा बेस होता है, उसके अनुसार हमारा जो DNA है और हमारा RNA है वो हमें यहाँ पे डिफर देखने को प्राप्त होता है। तो इस प्लेस पे अगर हम लोग जो हमारा DNA है उसके एक तरह से बारे में बात करते हैं तो इसमें जो हमारा वो Thymine होता है जिसको हम लोग कैपिटल टी से इंडिकेट करते हैं, वो हमें अपने DNA में यहाँ पे वो देखने को एक तरह से प्राप्त होता है। तो इसमें इस प्लेस पे क्या होता है कि जो हमारा वो सेकेंड इस प्लेस पे प्लेस होता है और जो हमारा यहाँ पे एक तरह से फोर्थ पॉइंट है वहाँ पे हमें यहाँ पे ऑक्सी जो ग्रुप है वो यहाँ पे वो देखने को प्राप्त होता है। और इस प्लेस पे क्या है कि जो हमारा यहाँ पे पांचवा नंबर है उस पे हमें एक प्रकार का जो हमारा मेथिल ग्रुप है वो यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है। तो ये यहाँ पे सिंपली फॉर्म करता है टू फोर वो डाई ऑक्सी, उसके बाद है हमारा फाइव और वो मेथिल Pyrimidine को सिंपली ये यहाँ पे फॉर्म करता है और इसको हम लोग सिंपली Thymine के नाम से इंडिकेट करते हैं और इसको हम लोग कैपिटल टी से यहाँ पे इंडिकेट करने का काम करते हैं। और अगर हम लोग जो हमारा होता है RNA उसके यहाँ पे बारे में बात करते हैं तो उसमें जो हमारा होता है Uracil वो हमें सिंपली यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे देखते हैं तो जो हमारा वो दूसरा और हमारा यहाँ पे होता है फोर्थ प्लेस, उस पर हमें यहाँ पे ऑक्सी ग्रुप यहाँ पे देखने को हमें सिंपली यहाँ पे एक तरह से प्राप्त होता है। और इन हम कह सकते हैं वो दोनों में जो हमारा अंतर है वो जो वो क्या है कि इसमें हमें जो हमारा होता है फिफ्थ प्लेस उस पर यहाँ पे एक प्रकार का मेथिल ग्रुप देखने को प्राप्त होता है और इसमें हमें वो हमें यहाँ पे जो मेथिल ग्रुप है वो देखने को प्राप्त हमें नहीं होता है। तो ये इस प्लेस पे क्या है, ये हमारा है टू फोर डाई ऑक्सी Pyrimidine हमारा सिंपली है और इसको हम लोग सिंपली Uracil यहाँ पे कहते हैं। तो हम लोग अगर यहाँ पे एक बार इसको हम लोग फिर से देख लेते हैं तो जो हमारा DNA है और हमारा RNA है उसमें जो हमारा एडेनिन है और जो हमारा होता है Guanine, ये दोनों हमें अपने DNA में भी देखने को मिलता है, RNA में भी ये हमें वो देखने को प्राप्त होता है। अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारे होते हैं कह सकते हैं Pyrimidine, उसमें अगर बात करते हैं तो उसमें जो हमारा इस प्लेस पे है जो होता है Cytosine, ये भी हमें DNA और RNA में दोनों में देखने को एक तरह से प्राप्त होता है। बट जो हमारा यहाँ पे होता है जो हमारा वो दूसरा हमारा Pyrimidine बेस है वो हमें DNA और RNA में अलग अलग देखने को प्राप्त होता है। तो हमारा जो DNA है उसमें जो हमारा Thymine है वो देखने को मिलता है और जो हमारा RNA है उसमें हमें जो हमारा Uracil है वो सिंपली देखने को हमें यहाँ पे प्राप्त होता है। अब हम लोग यहाँ पे Purine और हमारे Pyrimidine के टॉटोमेरिक फॉर्म के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर जो हमारा होता है मॉलिक्यूल वो हमें यहाँ पे कीटो और हमारे इनॉल दोनों फॉर्म में अगर एग्जिस्ट होते हुए देखने को प्राप्त होता है तो उस कंडीशन में क्या है कि वो हमारा उसका हम कह सकते हैं टॉटोमेरिज्म हम उसको उसकी सिंपली कहते हैं। मीन्स वो वहाँ पे वो लैक्टम जो हमारा फॉर्म है और जो हमारा वो लैक्टिम फॉर्म है उसमें अगर कोई मॉलिक्यूल हमें देखने को प्राप्त होता है या सिंपली कह सकते हैं कीटो या हमारा इनॉल फॉर्म में अगर हमें हमारा मॉलिक्यूल अगर देखने को प्राप्त होता है तो उस कंडीशन में वो हमारा सिंपली टॉटोमेरिज्म वहाँ पे सिंपली वो वहाँ पे कहलाता है। तो जो हमारी होती है कह सकते हैं Purine की हमारी जो रिंग होती है हेट्रोसाइक्लिक जो हमारी रिंग होती है और जो हमारा होता है Pyrimidine उसकी हेट्रोसाइक्लिक जो हमारी होती है वो रिंग होती है, उसमें जो हमारा ऑक्सो यहाँ पे एक तरह से ग्रुप होता है वो सी जो हमारा डबल बॉन्ड ओ यहाँ पे वो ग्रुप होता है जिसको हम लोग ऑक्सो जो हमारा ग्रुप है उसके नाम से एक तरह से इंडिकेट करते हैं। तो इसके कारण ये यहाँ पे वो जो हमारा टॉटोमेरिज्म है उसके फॉर्म में हमें एग्जिस्ट होते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। तो अगर हम लोग स्ट्रक्चर में आते हैं तो कॉन्सेप्ट आप लोगों को और अच्छे से इस प्लेस पे क्लियर होगा। तो इस कंडीशन में क्या है कि अगर जो हमारा स्ट्रक्चर है वो हमें कुछ इस प्रकार का वो देखने को एक तरह से प्राप्त होता है कि मीन्स हमारा जो यहाँ पे कार्बन है उसके साथ में हमारा है वो डबल बॉन्ड ओ और जो हमारा उसके साथ में नाइट्रोजन है उसमें अगर एक हाइड्रोजन वहाँ पे अगर एक तरह से अटैच होता है तो ये जो हमारी होती है एक तरह से फॉर्म होती है, ये हमारा यहाँ पे वो लैक्टम एक तरह से जो फॉर्म है वो कहलाती है या सिंपली कीटो फॉर्म ये उसकी वहाँ पे कहलाती है। और अगर इस प्लेस पे इसका जो हमारा नाइट्रोजन का हाइड्रोजन है वो अगर इस ऑक्सीजन के ऊपर यहाँ पे रिप्लेस हो जाता है और ये जो हमारा वो डबल बॉन्ड है ये रिप्लेस होके यहाँ पे हमारा जो होता है वो कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में अगर आ जाता है तो ये इसकी सिंपली जो हमारा इनॉल एक तरह से फॉर्म है वो कहलाती है या जो लैक्टिम फॉर्म हमारी है वो सिंपली यहाँ पे एक तरह से कहलाती है। तो इस कंडीशन में इस प्लेस पे क्या है कि इसका हाइड्रोजन इस पे आ गया तो ये यहाँ पे OH हो गया और इस कंडीशन में ये जो इस प्लेस पे हमारा वो डबल बॉन्ड था ये हमारा रिप्लेस होके वो हमारा जो होता है कार्बन और नाइट्रोजन उस पर हमें देखने को प्राप्त होता है हमारे इनॉल एक तरह से फॉर्म में। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग जो हमारा इस प्लेस पे होता है Cytosine होता है उसके अगर हम लोग जो हमारे वो टॉटोमर्स हैं उनके अगर बारे में बात करते हैं तो इस कंडीशन में क्या होता है कि इस प्लेस पे अगर हम लोग इस प्लेस पे देखें तो जो हमारा वो कार्बन है उसके साथ में एक हमारा वो डबल बॉन्ड ओ है और उसके साथ में जो नाइट्रोजन है उस पर एक हमें हाइड्रोजन यहाँ पे देखने को प्राप्त हो रहा है। तो इस कंडीशन में ये जो हमारी एक तरह वो सिंपली हम कह सकते हैं कि ये फॉर्म है वो हमें यहाँ पे एक तरह से देखने को प्राप्त हो रही है। तो ये यहाँ पे हमारा कहलाएगा कीटो हमारा फॉर्म कहलाएगा, या हमारा ये एक तरह से वो लैक्टम जो फॉर्म है वो हमारा जो होता है Cytosine उसका सिंपली यहाँ पे कहलाएगा। और इस कंडीशन में अगर ये जो हाइड्रोजन है वो इस पर यहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाता है और जो हमारा वो डबल बॉन्ड है ये यहाँ से ट्रांसफ़र होके इस पे इस प्लेस पे आ जाता है, तो इस कंडीशन में ये हमारा कुछ स्ट्रक्चर यहाँ पे इस तरह का हो जाएगा और ये इसकी यहाँ पे सिंपली जो इनॉल फॉर्म है वो यहाँ पे कहलाएगी, या जो हमारा होता है कह सकते हैं वो लैक्टिम फॉर्म वो यहाँ पे हमें हम एक तरह से कहलाएगी। तो इस कंडीशन में अगर जो हमारे होते हैं कह सकते हैं वो प्यूरिन्स होते हैं, उसमें जो हमारा वो Guanine है उसमें हमें जो हमारा वो टॉटोमेरिज्म है वो यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है। और जो हमारा होता है यहाँ पे कह सकते हैं वो Pyrimidine है उसमें जो हमारा वो Cytosine होता है, हमारा वो थियामिन होता है, और जो हमारा होता है एक तरह से Uracil है उसमें हमें जो हमारा वो टॉटोमेरिज्म है वो सिंपली यहाँ पे देखने को प्राप्त होती है। तो आइए स्ट्रक्चर में हम लोग एक तरह से देख लेते हैं। तो इस कंडीशन में कॉन्सेप्ट आप लोगों को और अच्छे से इस प्लेस पे क्लियर हो जाएगा। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करते हैं तो यहाँ पे एक एच हमारा जो है छूट गया है, तो यहाँ पे एक H को हम लोग यहाँ पे इंडिकेट कर लेते हैं। तो इस कंडीशन में क्या है, इसमें अगर हम लोग देखते हैं तो ये हमारा NH है और ये हमारा है C डबल बॉन्ड O है। तो इसके एक तरह से ये हमें स्ट्रक्चर यहाँ पे देखने को प्राप्त हो रहा है। तो ये हमारा वो कीटो एक तरह से फॉर्म होगा और अगर H हमारा इस पर ट्रांसफर हो जाता है तो ये हमारा इनॉल एक तरह से फॉर्म होगा और ये हमारा जो होगा Guanine उसमें हमें इसके कारण यहाँ पे टॉटोमेरिज्म देखने को एक तरह से प्राप्त होगी। उसके बाद में अगर हम लोग जो हमारा वो Cytosine है उसके ऊपर आते हैं तो इस कंडीशन में भी एक H यहाँ पे छूट गया है, जो H इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करते हैं तो इसमें भी हमें उसी भी एक तो उसी प्रकार का यहाँ पे वो टॉटोमेरिज्म जो है वो देखने को एक तरह से प्राप्त होगा। और उसके बाद में अगर हम लोग इस प्लेस पे आते हैं तो जो हमारा वो Thymine होता है उसमें भी हमें ये स्ट्रक्चर देखने को प्राप्त हो रहा है। और इसमें जो हम एक तरह से कह सकते हैं कि जो हमारा होता है यहाँ पे एक, एक तरह से Uracil होता है उसमें भी हमें ये यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है। तो इसके कारण ये जो हमारा है कह सकते हैं Guanine होता है, हमारा जो यहाँ पे होता है वो Cytosine, हमारा वो Thymine है और जो हमारा Uracil है उसमें हमें यहाँ पे टॉटोमेरिज्म देखने को सिंपली प्राप्त होता है। अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं कि हमारे कुछ और यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो हमारे जो होते हैं नाइट्रोजनस जो हमारे एक तरह से बेस होते हैं, हमारा जो कह सकते हैं बायोलॉजिकली इंपॉर्टेंट जो नाइट्रोजनस हमारे और बेस होते हैं उनके बारे में हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि एक हमारा है वो that is called the, ये कहलाता है हमारा हाइपो जो हमारा वो जेंथीन है उसको वो नाम से इंडिकेट हम लोग जो इस स्ट्रक्चर को इस प्लेस पे वो करते हैं और ये हमारा सिंपली वो जेंथीन होता है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे एक तरह से एक तरह से बात करते हैं तो ये अगेन स्ट्रक्चर हमारा जो होता है वो Purine जो है उसी का है, बट इस प्लेस पे जो हमारा वो सिक्स्थ यहाँ पे एक तरह से कार्बन है उसके ऊपर हमें एक डबल बॉन्ड ओ हमें यहाँ पे वो देखने को यहाँ पे एक तरह से प्राप्त होता है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, that is the six oxy हमारा Purine ये हो जाएगा। इसको हम लोग हाइपोजेंथीन के नाम से भी सिंपली यहाँ पे हम लोग इंडिकेट करते हैं। और अगर हम लोग ये जो हमारा स्ट्रक्चर है अगर हम लोग इस पे आते हैं तो इसमें जो हमारा वो दूसरा हमारा कार्बन है उसमें हमें एक जो हमारा ऑक्सी ग्रुप है वो देखने को प्राप्त होता है। और ये हमारा जो होगा वो छठा हमारा एक तरह से कार्बन है उसके ऊपर भी हमें एक जो ऑक्सी ग्रुप है वो यहाँ पे हमें देखने को प्राप्त होता है। तो ये हमारा टू सिक्स हमारा वो डाई ऑक्सी सिंपली यहाँ पे होता है। उस, उसके बाद में अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारा होता है कह सकते हैं हाइपो हमारा जेंथीन है और जो हमारा वो जेंथीन है उसके अगर बारे में हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो ये हमारा जो होती है होती है Purine की सिंथेसिस, उसके हमारे इंटरमीडिएट्स यहाँ पे सिंपली होते हैं। और अगर हम लोग हमारे इस स्ट्रक्चर के बारे में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे इस प्लेस पे जो हमारा वो दूसरा स्थान है और जो हमारा वो छठा स्थान है और जो हमारा आठवां स्थान है उस प्लेस पे हमें यहाँ पे ऑक्सी ग्रुप जो है वो यहाँ पे वो देखने को हमें स्ट्रक्चर में इस प्लेस पे एक तरह से प्राप्त होते हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, two six eight tri oxy purine हमारा सिंपली होगा। इसको हम लोग यहाँ पे जो हमारा यूरिक एसिड है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। और ये जो हमारा होता है यहाँ पे कह सकते हैं Purine है उसका जो हमारा एंड एक तरह से कह सकते हैं प्रोडक्ट होता है, जो हमारा होता है Purine का वो डाइजेशन, उसका जो हमारा एंड प्रोडक्ट होता है वो हमारा यहाँ पे सिंपली यूरिक एसिड होता है। तो अभी तक हम लोगों ने जो हमारे वो Nucleotides होते हैं उसके जो हमारे नाइट्रोजनस बेस हैं उसके बारे में बात किया था। अब हम लोग जो हमारा होता है कह सकते हैं Nucleic acid है या जो हमारा वो Nucleotide होता है उसके अंदर जो हमारा वो शुगर होता है उसके बारे में अब हम लोग बात कर लेते हैं। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो इस प्लेस पे हमें कह सकते हैं कि पाँच वो कार्बन वाली जो हमारी होती है मोनो यहाँ पे वो सेकेराइड्स होते हैं, या हम लोग कह सकते हैं कि जो हमारे एक तरह से वो पेंटोज हमारे होते हैं वो हमें अपने Nucleic acid के स्ट्रक्चर में सिंपली देखने को प्राप्त होते हैं। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो भी हमने इसके पहले भी बात किया था, जो हमारे कार्बोहाइड्रेट हैं उसमें जो हमारे होते हैं मोनो हमारे वो सेकेराइड्स होते हैं जिसमें कि हमें पाँच कार्बन देखने को प्राप्त होते हैं, तो वो सिंपली हमारे जो पेंटोज हैं उसके नाम से हम लोग उसको इंडिकेट करते हैं। और ये जो हमारे होते हैं वो शुगर्स होते हैं या जो हमारे वो सेकेराइड्स होते हैं ये हमें अपने Nucleic acid के स्ट्रक्चर में यहाँ पे देखने को प्राप्त होते हैं। तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो जो हमारा RNA होता है उसके अंदर हमें यहाँ पे एक तरह से वो डी जो ribose हमारा शुगर है वो देखने को प्राप्त होता है। और अगर हम लोग हमारे जो DNA है उसके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हमें जो हमारा वो डी जो होता है डी ऑक्सी ribose है वो हमें अपने स्ट्रक्चर में सिंपली देखने को प्राप्त होता है। तो आइए हम लोग स्ट्रक्चर को यहाँ पे देख लेते हैं, कॉन्सेप्ट आप लोगों को और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो ये जो हमारा स्ट्रक्चर है that is the structure of the D ribose. तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो इसमें हमारा एक, दो, तीन, चार और पाँच कार्बन की हमें एक जो हमारा स्ट्रक्चर है वो यहाँ पे जो हमें वो देखने को एक तरह से प्राप्त होता है। और इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे अगर यहाँ पे वो देखते हैं तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे अगर हमारा वो दोनों इस प्लेस पे अगर जो वह हमारा OH ग्रुप है वो अगर हमें देखने को प्राप्त होता है तो ये हमारा इस प्लेस वो सिंपली कहलाता है डी जो ribose है उसके नाम से हम लोग इंडिकेट करते हैं। और अगर इस प्लेस पे जो हमारा स्ट्रक्चर है उसमें हमें जो हमारा वो दूसरा जो कार्बन है उस पर अगर हमें यहाँ पे हाइड्रोजन ग्रुप ही देखने को प्राप्त होता है तो वो सिंपली हमारा कहलाता है that is the, ये कहलाता है वो two two deoxy ribose simply यहाँ पे कहलाता है। तो यहाँ पे जो हमारा वो डी है इसका हमारा ये मतलब होता है कि एक ऑक्सीजन यहाँ से हमारा वो रिमूव हो गया, एक ऑक्सीजन की यहाँ पे एक तरह से वो कमी हो गई, तो ये इंडिकेट करता है हमारा डीऑक्सी ribose को। और यहाँ पे हमारा जो दूसरा कार्बन है उस प्लेस पे हमें ऑक्सीजन का लॉस अपने स्ट्रक्चर में देखने को प्राप्त होता है। तो ये हमारे एक तरह से दो स्ट्रक्चर है वो जो कि हमारा जो होता है हम कहते हैं DNA और जो हमारे RNA है उसमें हम लोग इनको यहाँ पे उपयोग करते हैं एज ए पेंटोज शुगर की तरह हम लोग इनको यहाँ पे उपयोग करते हैं। अब हम लोग जो हमारे यहाँ पे होते हैं जो हमारे होते हैं Nucleotide, उनका जो हमारा नॉमेनक्लेचर है उसके बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग इस कंडीशन में बात करते हैं तो इसके पहले भी हम लोगों ने बात कर लिया था कि जो हमारे Nucleosides होते हैं उसमें जो हमारा वो शुगर होता है, या इसका हम लोग सिंपली कह सकते हैं पेंटोज हमारा वो शुगर होता है वो हमें देखने को प्राप्त होता है, और जो हमारा नाइट्रोजनस बेस है वो हमें यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है। तो अगर जो हमारा वो शुगर है वो इस प्लेस पे अगर होता है एक तरह से वो ribose हमारा वो शुगर है तो उस कंडीशन में ये हमारा फॉर्म करता है वो राइबो जो हमारा वो न्यूक्लियोसाइड है उसको सिंपली यहाँ पे फॉर्म करता है। और अगर जो हमारा वो शुगर है वो इस प्लेस पे वो डीऑक्सी वो ribose है तो उस कंडीशन में ये हमारा यहाँ पे फॉर्म करता है वो डीऑक्सी राइबो न्यूक्लियोसाइड सिंपली यहाँ पे फॉर्म करता है। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करते हैं तो अगर जो हमारा वो शुगर है वो यहाँ पे अगर ये हमारा वो ribose वाला होता है तो ये सिंपली हमारा जो होता है बेस उसके साथ में यहाँ पे जो स्ट्रक्चर क्रिएट करता है that is called the ribonucleic acid कहते हैं। और अगर जो हमारा होगा पेंटोज जो हमारा वो शुगर है वो अगर यहाँ पे वो डीऑक्सी वो ribose होगा तो उस कंडीशन में ये हमारा simply deoxy ribo nucleic acid यहाँ पे सिंपली कहलाएगा। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे यहाँ पे एक तरह से बात करते हैं तो इस कंडीशन में जो हमारा शब्द होता है मोनो Nucleotides होता है उसको हम लोग अगर जो हमारा वहाँ पे एक तरह से कह सकते हैं कि हमारे स्ट्रक्चर में अगर हमें केवल एक फॉस्फेट जो मॉइटी है वो अपना जो न्यूक्लियोसाइड है उसके साथ में ऐड होते हुए अगर देखने को प्राप्त होती है तो सिंपली वो हमारा वहाँ पे कहलाता है मोनोन्यूक्लियोसाइड, सिंपली वहाँ पे कहलाता है। तो अगर हमारी एक यूनिट होगी तो वो हमारा वहाँ पे कहलाएगा, एक तरह से कह सकते हैं मोनोन्यूक्लियोसाइड होगा। अगर वहाँ पे अगर उसकी जो है दो यूनिट होगी तो वो हमारा वहाँ पे कहलाएगा that is called the di nucleotide कहलाएगा। और अगर वहाँ पे हमारा वो तीन अगर हमारी जो होता है फास्फेट की मॉइटीज़ हैं अगर वो वहाँ पे हैं तो सिंपली वो हमारा ट्राई न्यूक्लियोटाइड सिंपली वहाँ पे कहलाएगा। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग जो हमारा होता है एक तरह से मोनोन्यूक्लियोटाइड उसके बारे में बात करते हैं तो इसका मतलब क्या होता है कि वहाँ पे हमारा जो न्यूक्लियोसाइड है उसके साथ में केवल एक फॉस्फेट की मॉइटी, एक फॉस्फेट का मॉलिक्यूल वहाँ पे सिंपली अगर अटैच होता है then it is called the mononucleotide simply वहाँ पे कहलाएगा। तो आइए हम हम लोग यहाँ पे अब अपने अलग अलग जो हमारे यहाँ पे वो Nucleotides होते हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे यहाँ पे बात करते हैं तो इस कंडीशन में क्या है कि इस प्लेस पे अगर हमारा जो बेस है वो हमारा एडेनिन है तो इस कंडीशन में जो इसका होगा हमारा राइबो न्यूक्लियोसाइड होगा वो हमारा होगा that is called the adenosine. और इस कंडीशन में अगर इसका जो हमारा हम कह सकते हैं कि वो राइबो न्यूक्लियो जो हमारा टाइड होगा वो अगर इस प्लेस पे हम कहें कि उसका जो पांचवा नंबर है उस पर अगर हमारा एक जो फॉस्फेट का हमारा मॉइटी है वो वहाँ पे अगर अटैच होता है तो इस कंडीशन में वो हमारा सिंपली कहलाएगा that is the वो हमारा कहलाएगा फाइव मोनोफॉस्फेट एक तरह से सिंपली कहलाएगा। तो ये क्या हो जाएगा हमारा इसके एक तरफ से मतलब साथ में जब ये यहाँ पे कंबाइंड होगा तो ये यहाँ पे फॉर्म करेगा that is the adenosine five monophosphate को सिंपली ये यहाँ पे एक तरह से फॉर्म करेगा और इसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में AMP के नाम से इंडिकेट करते हैं। उसके बाद में जो हमारा वो Guanine है उसको हम लोग जो उसका हमारा होता है एक तरह से वो राइबो न्यूक्लियोसाइड होता है वो कहलाता है हमारा वो ग्वानोसिन कहलाता है। और ये जब हमारा जो होता है वो राइबो वो न्यूक्लियोटाइड के फॉर्म में वहाँ पे कन्वर्ट होता है, जो हमारा फॉस्फेट है उसके साथ में वो वहाँ पे लिंकेज क्रिएट करता है, तो ये हमारा कहलाता है that is called the, ये हमारा कहला वो ग्वानोसिन फाइव मोनोफॉस्फेट के नाम से हम लोग सिंपली इसको इंडिकेट करते हैं। और ये हमारा सिंपली GMP के शॉर्ट फॉर्म में हम लोग इसको यहाँ पे इंडिकेट करने का काम करते हैं। उसके बाद में अगर जो हमारा वो Cytosine है उसके बारे में बात करते हैं तो इसका जो हमारा वो न्यूक्लियोसाइड या हमारा वो राइबो जो हमारा वो न्यूक्लियोसाइड फॉर्म है वो हमारा होगा that is the ये हमारा वो साइटिडीन है। और इस कंडीशन और ये जब हमारा जो होता है फॉस्फेट उसके साथ में वो लिंकेज क्रिएट करेगा और यहाँ पे जो हमारा वो राइबो न्यूक्लियोटाइड है उसको क्रिएट करेगा, तो ये हमारा कहलाएगा वो साइटिडीन फाइव मोनोफॉस्फेट कहलाएगा, या इसको हम लोग CMP से सिंपली इंडिकेट करते हैं। उसके बाद में अगर जो हमारा होता है यहाँ पे Uracil, उसके बारे में बात करते हैं तो इसका जो हमारा होगा राइबोन्यूक्लियोसाइड है वो हमारा होगा that is the uridine. और इसका जो हमारा जब ये हमारे फॉस्फेट के साथ में वहाँ पे एक तरह से वो लिंकेज होगा तो ये जो हमारा वहाँ पे वो राइबोन्यूक्लियोटाइड क्रिएट करेगा, वो हमारा एक तरह से कहलाएगा that is the uridine five monophosphate यहाँ पे कहलाएगा। और सिंपली इसको हम लोग UMP से यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। ये जो हमारा है ये, ये इसको हम लोग कहते हैं वो that is the adenylate, और इसको हम लोग कहते हैं that is वो ग्वानाइलेट, इसको हम लोग कहते हैं that is वो साइटोडाइलेट इसको बोलते हैं, और इसको हम लोग कहते हैं that is the uridyylate के नाम से भी हम लोग इनको यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। तो इस कंडीशन में हम लोग आसान तरीके से यहाँ पे एक तरह से कह सकते हैं कि जो भी हमारा वो नाइट्रोजनस वहाँ पे एक तरह से जो हमारा होता है बेस, अगर वो हमारा जो होता है जो हमारा वो ribose वो शुगर है उसके साथ में जब लिंकेज को क्रिएट करता है तो वो हमारा सिंपली यहाँ पे न्यूक्लियोसाइड या राइबो न्यूक्लियोसाइड को यहाँ पे क्रिएट करता है। और ये जो हमारा होता है राइबो न्यूक्लियोसाइड, ये जब हमारा जो होता है मोनोफॉस्फेट उसके साथ में यहाँ पे वो लिंकेज एक तरह से करता है तो हाँ, तो इसका जो हमारा नाम हो जाएगा वो क्या हो जाएगा that is the adenosine five monophosphate हो जाएगा। इसका हमारा हो जाएगा वो ग्वानोसिन फाइव मोनोफॉस्फेट हो जाएगा, इसका हमारा हो जाएगा वो साइटिडीन फाइव मोनोफॉस्फेट हो जाएगा, और इसका हमारा हो जाएगा यूरेडीन फाइव मोनोफॉस्फेट हो जाएगा। इसको हम लोग AMP से इंडिकेट करते हैं, इसको GMP से, इसको CMP से, और इसको हम लोग UMP से यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। तो अभी तक जो हम लोगों ने बात किया वो हमारे जो RNA है उसकी जो हमारी मोनोमेरिक यूनिट है वो वहाँ पे थी। अब हम लोग जो हमारे DNA होते हैं उसकी जो हमारी होती है मोनोमेरिक यूनिट उसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो इसमें जो हमारे अलग अलग जो होते हैं बेस उसके बारे में बात करते हैं। तो जो हमारा एडेनिन है वो इसमें होता है, वो Guanine इसमें होता है, हमारा वो Cytosine होता है, और हमारा जो Thymine है वो हमें देखने को प्राप्त होता है। तो अगर जो हमारा यहाँ पे है नाइट्रोजनस जो हमारे एक तरह से बेस है, अगर वो हमारे जो होता है एक तो वो डीऑक्सी वो ribose है उसके साथ में अगर वो वहाँ पे वो लिंकेज क्रिएट करता है उसके साथ में होता है तो वो वहाँ पे हमारा सिंपली वो डीऑक्सी वो ribose जो न्यूक्लियोसाइड है उसको यहाँ पे क्रिएट करने का काम करता है। तो जो हमारा होगा यहाँ पे एडेनिन है वो हमारा यहाँ पे वो डीऑक्सी जो हमारा एडेनोसिन है उसको यहाँ पे एक तरह से क्रिएट करेगा। जो हमारा वो Guanine है वो हमारा यहाँ पे वो डीऑक्सी जो हमारा होता है वो ग्वानोसिन होता है उसको यहाँ पे हमारा क्रिएट एक तरह से करता है। जो हमारा वो Cytosine है वो हमारा वो डीऑक्सी वो साइटिडीन को यहाँ पे क्रिएट करता है, और जो हमारा वो Thymine है वो हमारा डीऑक्सी जो हमारा वो थाइमिडीन है उसको सिंपली यहाँ पे क्रिएट करता है। उसके बाद में ये जो हमारे होते हैं कह सकते हैं कि हमारे डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोसाइड्स होते हैं, ये जब हमारे जो मोनोफॉस्फेट हैं उसके साथ में लिंकेज को यहाँ पे क्रिएट करते हैं तो ये यहाँ पे एक तरह से क्या एक तरह से फॉर्म करते हैं, ये फॉर्म करते हैं ये हमारे एक तरह से फॉर्म करते हैं वो डीऑक्सी वो राइबो Nucleotides को यहाँ पे सिंपली फॉर्म करने का काम करते हैं। तो इस पे इस प्लेस पे क्या होगा, ये हमारा एक तरह से क्या कहलाएगा, वो डीऑक्सी एडिनोसिन फाइव मोनोफॉस्फेट यहाँ पे कहलाएगा। ये हमारा वो डीऑक्सी हमारा वो जो होता है वो ग्वानोसिन फाइव मोनोफॉस्फेट यहाँ पे कहलाएगा। ये हमारा वो डीऑक्सी वो साइटिडीन जो फाइव मोनोफॉस्फेट है वो यहाँ पे सिंपली कहलाएगा। और ये हमारा वो डीऑक्सी हमारा वो थाइमिडीन फाइव मोनोफॉस्फेट सिंपली यहाँ पे कहलाएगा। और इसको हम लोग यहाँ पे जो हमारा वो डी ए एम पी है, हमारा डी जी एम पी है, हमारा वो डी सी एम पी है और हमारा जो होता है डी टी एम पी है उसको यहाँ पे सिंपली इंडिकेट करता है। और ये जो हमारा होता है स्मॉल डी, ये हमारा जो होता है डीऑक्सी ribose उसको सिंपली इंडिकेट करने का यहाँ पे काम करता है। तो आइए अब हम लोग इसका जो हमारा स्ट्रक्चर है उसको हल्का सा देख लेते हैं, कॉन्सेप्ट आप लोगों को और अच्छे से यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो ये हमारा होता है that is called the pentose की जो हमारी वो शुगर जो यूनिट है वो यहाँ पे है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे वो नीचे हमें इस प्लेस पे जो हमारा वो दूसरा एक तरह से कार्बन है उस पे हमें यहाँ पे OH ग्रुप देखने को प्राप्त हो रहा है। तो इस कंडीशन में ये हमारा कहलाएगा ribose, जो हमारा वो शुगर है वो यहाँ पे एक तरह से वो सिंपली एक तरह से कहलाएगा। और इस प्लेस पे अगर हम लोग देखते हैं तो जो हमारा वो दूसरा यहाँ पे एक तरह से कार्बन है वहाँ पे केवल हमें हाइड्रोजन ही देखने को प्राप्त हो रहा है। तो ये हमारा सिंपली डी ribose यहाँ पे एक तरह से कहलाएगा। उसके बाद में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो ये हमारा हो गया फर्स्ट कार्बन, ये हमारा सेकंड, ये हमारा थर्ड, फोर्थ और ये जो हमारा फिफ्थ कार्बन है उसके साथ में हमें एक हमारा जो मोनोफॉस्फेट है वो यहाँ पे देखने को प्राप्त हो रहा है। तो इस कंडीशन में ये हमारा एक तरह से हो जाएगा that is the five dash हमारा मोनोफॉस्फेट हो जाएगा, वन टू थ्री फोर और ये हमारा फाइव है जिसके साथ में हमारा मोनोफॉस्फेट हो, तो ये हमारा फाइव डैश हमारा मोनोफॉस्फेट हो जाएगा। अगेन इसमें अगर हम लोग देखते हैं तो एक दो तीन चार और हमारे पांचवा जो कार्बन है उस पर हमें अगेन एक मोनोफॉस्फेट देखने को प्राप्त हो रहा है। तो अगेन ये हमारा हो जाएगा फाइव मोनोफॉस्फेट यहाँ पे सिंपली हमारा हो जाएगा। और इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे देखते हैं तो हमारा जो यहाँ पे एडेनिन है वो इसका जो हमारा होता है यहाँ पे कह सकते हैं पेंटोज हमारी वो शुगर है उसका जो हमारा होता है पहला वो कार्बन उसके ऊपर जो, जो उसके वो साथ में हमें यहाँ पे अगर एडेनिन अगर देखने को प्राप्त हो रही है तो ये हमारा सिंपली हो जाएगा एडिनोसिन फाइव मोनोफॉस्फेट हो जाएगा, जिसको हम लोग AMP के नाम से सिंपली इंडिकेट करते हैं। और इस कंडीशन में अगर इसमें हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे जो हमारा Thymine है वो इस प्लेस पे हमें जो हमारा होता है पेंटोज शुगर उसका जो पहला कार्बन है उसके साथ में अटैच होते हुए हमें यहाँ पे जो Thymine है वो देखने को प्राप्त होता है। तो ये हमारा सिंपली हो जाएगा डीऑक्सी जो हमारा वो थाइमिडीन फाइव मोनोफॉस्फेट सिंपली यहाँ पे हो जाएगा। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग जो हमारा होता है हम लोग जो इस प्लेस पे एक तरह से कह सकते हैं कि ये जो हमारा है, ये हमारा है, ये क्या है, नाइट्रोजनस बेस है हमारे। ये हमारा इस प्लेस पे क्या है, that is the जो हमारा होता है पेंटोज की हमारी वो शुगर जो यूनिट है वो है। तो इस प्लेस पे ये हमारा वो ribose है, ये हमारा डीऑक्सी हमारा वो ribose है, और उसके साथ में ये हमारा यहाँ पे जो फॉस्फेट है उसका हमारा इसके साथ में जो लिंकेज है वो इसको यहाँ पे इंडिकेट करता है। तो इस कंडीशन है तो, तो ऐसे ही हम लोग हमारे जितने भी स्ट्रक्चर हैं, हमारा जो AMP है, GMP है, CMP है, TMP है, उसके स्ट्रक्चर आसानी से ड्रॉ कर सकते हैं। जो हमारा DAMP है, DGMP है, DCMP है और हमारा DTMP है, उनके भी स्ट्रक्चर हम लोग आसानी से यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करते हैं तो जो हमारा AMP होता है उसका जो हमारा वो सेकंड और हमारा वो थर्ड जो वहाँ पे फॉस्फेट है अगर वो वहाँ पे ऐड हो जाता है तो वो सिंपली इस प्लेस पे क्या कहलाता है कि अगर यहाँ पे जो हमारे वो दो अगर फॉस्फेट यहाँ पे ऐड हो जाते हैं तो यहाँ पे इससे पहले क्या था, ये हमारा था दैट इज कॉल्ड द, ये है हमारा मोनोफॉस्फेट, मीन्स यहाँ पे एक हमारा फॉस्फेट है, अगर एक और हमारा फॉस्फेट यहाँ पे अटैच हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा कहलाएगा that is the adenosine di phosphate <clears throat> जो हमारा वो सिंपली इस प्लेस पे कहलाएगा। और अगर हमारे यहाँ पे जो फॉस्फेट है वो अगर यहाँ पे तीन हो जाएंगे तो उस कंडीशन में ये हमारा यहाँ पे एडिनोसिन ट्राई फॉस्फेट सिंपली कहलाएगा, जिसको हम लोग ATP के नाम से भी इंडिकेट करते हैं। तो आई थिंक सो ये जो भी हमारे Nucleic acid है आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गए होंगे। जो भी हमारे Nucleotide हैं वो अच्छे से आप लोगों को क्लियर हो गए होंगे, उनका स्ट्रक्चर आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगले वीडियो में हम लोग DNA और RNA के स्ट्रक्चर के बारे में भी बात करेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.